इश्वर से इश्वर की प्राप्टी सहज कैसे है तो पता पड़ा कि सहजता का एक बहुत अच्छा कारण है कि आपका लक्ष, आपका जो लक्ष है जीवन का वो लड़धारित होना चाहिए वो बालक पांच वर्ष का है लेकिन वो परमात्मा को पाजा रहा है क्या था उसके जीवन में विशेश उसके जीवन में लक्ष था और उस लक्ष के लिए वो घने बन में बिना किसी डर के जानवरों के भाय के बिना मरत्यू है नहीं है क्या होगा क्या नहीं होगा भूप कैसे आएगी प्यास क्या होगा कुछ नहीं सोचा वो बढ़ गया ये जो सूत्र है अरुपका ये है जीवन की सफलता का सूत्र आज जितने लोग चाहें वो बच्चे हो या बड़े हो या बिजनस में हो या नौकरी में हो या पड़ाही में हो या जो किसी में भी है उन सबको इस बात को समझना पड़ेगा कि जब तक आपकी लाइफ में एक डिटर्माइन गोल नहीं होगा जब लक्ष नहीं होगा निरधारत तब तक जीवन में कुछ प्राप्त होई नहीं सकता और आज तक किसी को नहीं मिला आज तक का रिकॉर्ड है जितने लोगों ने भी पाया है वो बहुत बहुत डेडिकेट होकर पाया है आप जब तक अपने लक्ष के प्रति निर्धारत नहीं हो जाएंगे कमिटेट नहीं हो जाएंगे संकल पर तो नहीं हो जाएंगे तब तक आपको मिल ही नहीं सकता आप चाहें कुछ कर लीजेगा आप स्कूलिंग में हैं आप कॉलेज में हैं आप किसी में भी हैं आपको डिसाइड करना पड़ेगा और डिसाइड करने के बाद आपको उसकी पीछे भागना पड़ेगा और जब भागोगे तो आपकी नजर में सडक नहीं होगी आसपास नहीं होगा पैरों की नीचे जमीन है या काटे है क्या यह यह नहीं होगा आपके आँख में सिर्फ आपका गोल होगा और जिसने ये कर लिया उसको किसी तरह की गोल की तो छोड़िये गोविन को पाना कोई बड़ी बात नहीं है कोई बड़ी बात नहीं है